दोस्तों, रेल विकास निगम लिमिटेड की बात करें तो यहाँ पे कंपनी की एजीएम हो चुकी है और इसके रिजल्ट की जानकारी एक्सचेंज को दे दी गई है। कौन से कौन से प्रस्ताव पास हुए उसको समझने की कोशिश करेंगे। इसके अलावा कंपनी ने ट्रेडिंग विंडो को क्लोज कर दिया है सेबी के रूल्स के तहत। यहाँ पे देख सकते हो कि रेल विकास निगम लिमिटेड के स्टॉक में हमने आज काफ़ी अच्छी तेजी भी देखी है। क्या आने वाले समय में rvnl वैसा ही रिटर्न दे सकता है जैसा पिछले दिनों इसने दिया है? थर्टी रुपीज़ का स्टॉक इस समय वन हंड्रेड सेवेंटी के आसपास है। बहुत ही ज़बरदस्त मल्टी बैग रिटर्न दिया है और जितने रेलवे के स्टॉक हैं उन्होंने पिछले दिनों काफ़ी ज़बरदस्त रिटर्न दिया ही है, सिर्फ IRCTC को छोड़ के बहुत ज़बरदस्त रिटर्न मिला है। जो काफ़ी समय से स्टॉक अंडर वैल्यू थे, इस समय वो काफ़ी शानदार प्रदर्शन कर चुके हैं। लेकिन क्या इस समय इस वैल्यूएशन पे खरीदारी की जा सकती है या फिर एक बार प्रॉफिट बुक करके निकल जाना चाहिए? तो इन सारी बातों को समझने की कोशिश करेंगे और क्वार्टर टू का रिजल्ट कैसा रह सकता है उसको भी समझने की कोशिश करेंगे, क्योंकि वही इसको नया ट्रिगर देगा। अगर रिजल्ट बेहतर होगा तो एक शानदार तेजी फिर शुरू होगी। दूसरी तरफ irfc की बात करें तो यहाँ पर भी क्वार्टर टू की तैयारी हो चुकी है। कंपनी ने यहाँ पे ट्रेडिंग विंडो क्लोज करने की जानकारी एक्सचेंज को दी है। आप समझ सकते हो कि irfc जो रेलवे की कंपनियों को फाइनेंस प्रोवाइड करती है, चाहे rvnl हो, रेलटेल हो, कोंकण रेलवे हो, जितनी भी कंपनी है उन सबको यहाँ पे फाइनेंस प्रोवाइड करती है। काफ़ी शानदार और सिक्योर इसका बिजनेस है। प्राइस इसकी भी बड़ी है लेकिन उतनी नहीं दौड़ी है जितनी रेल विकास निगम लिमिटेड की दौड़ी है। तो क्या करना चाहिए, क्या इस समय खरीदारी करनी चाहिए, जानने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले अगर हम आज के कारोबार की बात करें तो rvnl के स्टॉक की शुरुआत 166 पर हुई, शुरुआत लगभग फ्लैट हुई। इंट्राडे में 171 का शानदार हाई भी बना, लेकिन जो लो है वो 166 का है, यानी कोई बड़ी गिरावट तो नहीं हुई, तेजी अच्छी बनी। अंत में क्लोजिंग भी 169 के आसपास है, जहाँ पे 1.93% की शानदार तेजी के साथ में क्लोजिंग रही। वैसे बाजार आज ऊपर के लेवल से लगभग आधी अपनी तेजी खो चुका है, यानी करीब 600 पॉइंट के ऊपर की तेजी थी, क्लोजिंग 300 पॉइंट के ऊपर हुई है। इसी वजह से देखा तो ये स्टॉक भी थोड़ा सा आपको नीचे आता हुआ दिखाई देगा, क्योंकि ओवरऑल बाजार में दबाव थोड़ा सा बना ऊपर के लेवल से। अब यहाँ पे देख सकते हो कि पिछले एक साल के हिसाब से स्टॉक ने 402% का बम्पर रिटर्न दिया, यानी जो आपके पैसे है वो एक दुगना नहीं बल्कि चार गुना हो चुके हैं। बहुत ही बेहतर रिटर्न दिया स्टॉक ने और एक बड़ा मल्टी बैगर साबित हुआ है। सिर्फ सिक्स मंथ की बात करें, स्टॉक ने 146% का बम्पर रिटर्न दिया है। जो स्टॉक 68 के आसपास था वो 169 के आसपास है।
यहाँ पे अगर हम बात करें वन मंथ की तो थर्टी वन परसेंट का इसने अच्छा खासा रिटर्न दिया है। और अगर हम फाइव डेज की भी बात करें तो one point three five percent का पॉजिटिव रिटर्न दिया है, यानी कहीं पर कोई निगेटिव रिटर्न नहीं है। एक तरफा आप देख सकते हो कि पॉजिटिव रिटर्न देखने को मिला है। स्टॉक काफ़ी मजबूत और बुलिश जोन में दिखाई दे रहा है। अभी आप ये देख सकते हो कि कंपनी ने अपनी 27 सितंबर की एजीएम का जो रिजल्ट था वो एक्सचेंज के साथ में शेयर कर दिया है और कंपनी ने यहाँ पे जो जो रिजोल्यूशन पास किए थे उसकी जानकारी भी दे दी है। तो सबसे ऊपर तो अब देखें तो कंपनी ने अपना क्वार्टर वन का जो रिजल्ट था उस रिजल्ट को शेयर होल्डर के सामने रखा, उनकी रजामंदी ली गई, तो भारी बहुमत से उस रिजल्ट के प्रस्ताव को भी पास किया गया। इसके अलावा देखें तो कंपनी ने जो डिविडेंड का ऐलान किया था पॉइंट थ्री सिक्स परसेंट का, यानी छत्तीस पैसे पर शेयर का जो डिविडेंड का ऐलान था उसके लिए भी शेयर होल्डर की रजामंदी ली गई और उनकी तरफ से भारी बहुमत से इसको प्रस्ताव को भी पास किया गया। इसके अलावा जो तीसरा यहाँ पर रेजोल्यूशन है उसमें देख सकते हो कि श्री संजीव कुमार जो देख सकते हो कि डायरेक्टर फाइनेंस और सीएफओ की पोस्ट है उसकी री अपॉइंटमेंट को भी यहाँ पे मंजूरी दी गई है। इसके अलावा पे कुछ स्पेशल रिजोल्यूशन भी पास किए गए जिसमें देखें तो अपॉइंटमेंट है अनुपम बेन जो डायरेक्टर है कंपनी। इसके अलावा अपॉइंटमेंट है अनिल कुमार खंडेलवाल जो प्रिंसिपल एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर की पोस्ट पे होंगे। रेलवे बोर्ड की तरफ से part time government nominee director के तौर पे उनको कम यहाँ पे बोर्ड के अंदर जगह दी गई है। तो ये स्पेशल रिजोल्यूशन में कुछ पास के प्रस्ताव, तो इस तरह से जो छः बड़े प्रस्ताव है जिनको ई वोटिंग के माध्यम से शेयर होल्डर ने अपनी रजामंदी दी और ये प्रस्ताव पास किए गए। अब कंपनी ने एक्सचेंज को जानकारी दे दी है कि उन्होंने क्वार्टर टू की तैयारी कर ली है और इसी को लेकर ट्रेडिंग विंडो को क्लोज करने जा रहे हैं। एक अक्टूबर 2023 से ट्रेडिंग विंडो क्लोज हो जाएगी और ये तभी खुलेगी जब कंपनी अपना रिजल्ट डिक्लेयर कर दी, उसके फोर्टी आवर्स के बाद में ही नॉर्मल ट्रेडिंग शुरू हो पाएगी। तो कंपनी की तरफ से देख सकते हो कि अपने रिजल्ट की तैयारी कर ली गई है और इसीलिए सेबी ने जो रूल्स बनाया है जिसके तहत एक बार जब रिजल्ट तैयार हो जाता है और अंदर से जो सदस्यों को पता होता है कि रिजल्ट कैसा, तो उसके प्लस माइनस को देखकर उसका कहीं मिसयूज ना कर ले और इसीलिए ये ट्रेडिंग विंडो को एक तरह से लॉक कर दिया गया है, उनके लिए अब क्लोज है। तो जैसे बोर्ड के सदस्य है या फिर प्रमोटर ग्रुप से कोई भी हो या फिर एम्प्लॉय, अब वो ट्रेडिंग नहीं कर पाएंगे, उनके लिए ट्रेडिंग विंडो क्लोज है, ये सेबी का रूल्स है। तो ये ट्रेडिंग विंडो अब तभी खुलेगी जब रिजल्ट आ जाएगा। अब रिजल्ट की संभावना देखें तो बेहतर की उम्मीद तो इस बार है ही, क्योंकि लगातार रेवेन्यू बढ़ रहा है कंपनी का। जून 2022 में 4878 करोड़ के आसपास था, जून 2023 में बढ़ के 5853 करोड़ के आसपास रहा और मार्च में ये सीधा 5976 करोड़ के आसपास था। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर रेवेन्यू कम हुआ है, लेकिन ईयर ऑन बेसिस पर रेवेन्यू बढ़ा है। तो क्या इस बार भी क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस के हिसाब से रेवेन्यू कम होगा या बढ़ेगा? अगर रेवेन्यू तेज़ी से बढ़ता है तो डेफिनेटली यहाँ पे प्राइस भी बहुत तेज़ी से बढ़ेगी। प्रॉफिट की बात करें तो जून 2022 में 298 करोड़ के आसपास प्रॉफिट था, जून 2023 में ये 343 करोड़ के आसपास रहा और मार्च में 359 करोड़ के आसपास प्रॉफिट रहा। तो रिवेन्यू देखें या प्रॉफिट देखें, मार्च का रिजल्ट काफ़ी बेहतर था जून के मुकाबले। तो अब देखना होगा क्या इस मार्च के रिजल्ट से भी आगे ये निकलता है। अगर ऐसा हो जाएगा तो एक बहुत ज़बरदस्त तेज़ी देखने को मिल सकती है।
अब यहाँ पे देखो कि रेलवे की कंपनी rvnl जिसकी ऑर्डर बुक बहुत मजबूत है, लगातार इंफ्रास्ट्रक्चर के प्रोजेक्ट कंपनी कंप्लीट कर रही है और काफ़ी तेज़ी से इनके पास ऑर्डर आ रहे हैं। ये अलग-अलग कंपनियों के साथ में जॉइंट वेंचर्स करके बहुत सारे ऑर्डर ले रही है। स्टॉक ने 200 के आसपास का 52 वीक का हाई बनाया और आप देखो कि जो 12 सितंबर को हाई बना उसके बाद में ऑल टाइम हाई के बाद में इसमें करेक्शन आया, तो ऊपर के लेवल से देखें तो करीब थर्टी रुपीज़ के आसपास का करेक्शन आ चुका है, यानी 16 से 17 परसेंट का करेक्ट हो चुका है। और एस बी आई सिक्योरिटीज ने इसमें शॉर्ट टर्म के लिए खरीदारी की सलाह दी है, अगले तीन महीने के लिए खरीदारी करनी है। 188 का टारगेट उन्होंने सेट किया है, यानी इस करंट लेवल से 12 परसेंट की तेजी देखने को मिल सकती है। ब्रोकरेज फर्म ने कहा है कि 2003 से अब तक कंपनी ने 1 लाख करोड़ से ज़्यादा के रेलवे प्रोजेक्ट कंप्लीट कर लिए है। कंपनी का ऑर्डर बुक बहुत मजबूत है। जून 2023 के आधार पर 65,000 करोड़ के ऑर्डर इनके पास है और फाइनेंशियल 2022 में कंपनी का जो सेल्स है उसमें 3.2 गुना वृद्धि हुई है और मीडियम टू लॉन्ग टर्म के लिए रेवेन्यू विजिबिलिटी मजबूत है। किर्गिस्तान सरकार के साथ कंपनी ने करार किया और 20,000 करोड़ के ऑर्डर नियर टर्म में आने की उम्मीद भी है। तो कुल मिला के काफ़ी ज़्यादा संभावना पॉजिटिव है। ऐसे में लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर यहाँ पे खरीदारी कर सकते हैं। अब हम चलते हैं irfc की तरफ। आज क्लोजिंग है वो 76.60 के आसपास, यहाँ पे 2.34% की शानदार तेजी देखने को मिली। तो स्टॉक के अंदर फिर से करंट लौटा है। स्टॉक काफ़ी तेज़ी से बढ़ने की शुरुआत हो सकती है। सुबह सुबह इसमें हमने कुछ दबाव भी देखा है, लेकिन उसके बाद में एक शानदार तेज़ी हमने देखी है स्टॉक के अंदर। यहाँ पे इसकी परफॉर्मेंस देखें तो पिछले एक साल में स्टॉक ने 260% का बम्पर रिटर्न दिया है। 21 के आसपास जो स्टॉक था इस समय 76 के आसपास है। सिर्फ 6 मंथ की बात करें स्टॉक ने 187% का ज़बरदस्त रिटर्न दिया है, यानी आपके पैसे यहाँ पे डबल नहीं बल्कि डबल से ज़्यादा 3 गुना हुए। काफ़ी शानदार रिटर्न दिया है। और सिर्फ 1 मंथ की बात करें स्टॉक ने 53% का ज़बरदस्त रिटर्न दिया है, यानी एक तरफा यहाँ पे पॉजिटिव माहौल बना है। स्टॉक ने शानदार रिटर्न दिया है आपको। इसकी परफॉर्मेंस देखें अगर हम बीएसई सेंसेक्स और फाइनेंस के मुकाबले तो इसका प्रदर्शन बहुत अच्छा है। पिछले एक साल में इसने 260% का ज़बरदस्त रिटर्न दिया है, जबकि बीएसई सेंसेक्स में मात्र 16% की तेजी बनी है, बीएसई फाइनेंस में 19% की तेजी बनी है। विनर यहाँ पे irfc है। 3 मंथ के हिसाब से इसने 134% का ज़बरदस्त रिटर्न दिया है, जबकि सेंसेक्स में मात्र 3% की तेजी बनी है और बीएसई फाइनेंस में 2% की तेजी बनी है। 1 मंथ के हिसाब से भी देखें तो irfc ने 57% का बम्पर रिटर्न दिया है, जबकि बीएसई सेंसेक्स में मात्र 1% की तेजी बनी है और बीएसई फाइनेंस में भी 1% की तेजी है। ओवरऑल देखें तो इसने ज़बरदस्त रिटर्न दिया है और ईयर टू डेट के हिसाब से भी जो इसका रिटर्न है वो 135% का बम्पर रिटर्न है, जबकि इस दौरान बीएसई सेंसेक्स में मात्र 8% की ही तेजी बनी है और बीएसई फाइनेंस ने 7% की तेजी बताई है। तो विनर आपको हर जगह पे सिर्फ irfc ही दिखाई देगा, चाहे आप एक साल के हिसाब से देखें या फिर ईयर टू डेट के हिसाब से देखें, 1 मंथ के हिसाब से देखें। बेहतर प्रदर्शन है और काफ़ी ज़बरदस्त और उम्दा प्रदर्शन है और बीएसई फाइनेंस सेक्टर के मुकाबले सेंसेक्स ने ठीक किया है। ओवरऑल देखें तो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर के लिए अच्छा मौका है, खरीदारी आप कर सकते हैं। यहाँ पे कम्युनिटी सेंटिमेंट भी स्टॉक के साथ बना हुआ है, 100% बाय की कॉल है। ऐसे में लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर इसको होल्ड कर सकते हैं, शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर चाहे तो प्रॉफिट बुक कर सकते हैं।
लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर के बारे में ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जो कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.